Hello friends, I am SANOJ KUMAR और आप देख रहे हैं S.S ACADEMY, your favourite YouTube channel. अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को या हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा हुआ था chapter first reproduction in organism. आज हम पढ़ेंगे chapter second SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANT CLASS - 12। Start करते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पर जो है फर्स्ट बताया गया है आ, कि चैप्टर सेकेंड्स में all all flowering plants, all flowering plants, all, all flowering plants show sexually reproduction. A look at the diversity of structures of inflorescence, flowers and floral, uh, floral parts show an amazing range of adaptation to ensure formation of, of the end products of sexual reproduction, the fruits and seeds. That means यहाँ पर बताया गया हुआ है कि FLOWERING PLANT जो है वो जो प्लांट जो होता है वो उस प्लांट्स का जो फ्लावर वाला पार्ट्स होता है वो मोस्ट डाइवर्सिटी होता है और उसी के सेक्सुअल वो पार्ट से फ्लावर्स एंड फ्लोरल पार्ट्स जो है जहाँ से आगे चलकर फ्रूट्स एंड सीड का एडॉप्टेशंस होता है और, और जो फ्लावर जो होते हैं वो कई डिफरेंट टाइप्स के फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट जो हम इस चैप्टर्स में जो बेसिकली हम पढ़ेंगे, in this chapters let us understand morphology, structures and sexual reproductions in flowering plants angiosperm. ठीक है, स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, आ, दिया हुआ है flower a fascinating organ of angiosperm. That means जिस तरह से जो हमारे पास, क्योंकि human being have had intimate relationship with flowers since time immortal flowers, immortal flowers, flowers are objects of aesthetic, ornamental, social, religious and cultural value. They have always seen used as a symbols for conveying important human being such as love, affection, happiness, grief, mourning, etc. ठीक है ना। अब यहाँ से आप दे देखिए जो बताना चाह रहे हैं कि जो फ्लावर, जो एंजियोस्पर्म के लिए, जो एंजियोस्पर्म का जो फ्लावर्स है वो क्या क्या वर्क करता है। कि मतलब अगर हम फ्लावर्स की बात करें तो स्टार्टिंग से ही देखते हैं कि फ्लावर जो है intimate relationship with flowers with since time immor immemorial, मतलब कि हमेशा फ्लावर जो है लास्ट टाइम से ही हमारे पास इमेमोरियल रहते हैं। दैट मीन्स उनका एक ऑब्जेक्टिव जो रहता है एस्थेटिक्स रहता है, ऑर्नामेंटल जो आपके जो बहुत जगह गहने वगैरह या उनको सजावट के कार्यों में यूज करता है, सोशल उसकी वैल्यू अलग है, रिलीजियस धार्मिक कार्यों में यूज होते हैं, कल्चरल वैल्यू में उसको यूज करते हैं, and symbols for, uh, uh, symbols for conveying important human feelings को, ह्यूमन के फीलिंग, फीलिंग होता है लव, डेथ वगैरह वहाँ पर भी यूज होते हैं, such as love, affection, happiness, grief, mourning etcetera. ठीक है, तो यहाँ, यहाँ पर ये सारी चीज़ें यूज होती हैं। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पर देखिए एक फ्लावर दिया हुआ है, उसके बारे में पहले हम, आ, डिस्क्राइब करेंगे, देन फिर उसके बाद हम आगे वाले, आ, पॉइंट, आ, डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ से देखिए कि अगर जो फ्लावर दिया हुआ है यहाँ पर, ये फ्लावर जो है इसका longitudinal sections of a flower, तो इसका एल एस का कटा हुआ ऊपर से कट किया गया हुआ है और बीच में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर सबसे फ-, फर्स्ट जो है नीचे से हम चलते हैं, यहाँ पर दिया, दिया हुआ है नेक्टिफेरस, आ, एरियाज, जहाँ पर नेक्टर इकट्ठा होता है। उसके बाद जस्ट थोड़ा सा ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो है, आ, ओवरी है और ओवरी को कवर करने के लिए जो है ओ-, ओ-, ओवरी के अंदर ओव्यूल्स है और ओवरी और ओव्यूल्स को कवर करने के लिए सीपल्स हैं और उन सीपल्स को, आ, जो ऊपर कलरफुल जो रहता है सीपल्स से जो अटैच जो रह-, रहते हैं उनको हम बोलते हैं पीटल्स बोलते हैं, ठीक है ना। और पीटल्स जो होते हैं कलरफुल होते हैं, ज़्यादातर सीपल्स जो होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं, सीपल्स को हम कैलेक्स भी बोलते हैं और पीटल्स को हम कोरेला भी बोलते हैं। उसके बाद जो फिलामेंट्स आता है जहाँ पर मेल पोर्शंस होता है, that mean जो मेल वाला पोर्शन होता है वहाँ पर जो आपके पास एंथर्स जो लगा होता है, जो आपके पास ऊपर दिए होते हैं बाइलोब्ड स्ट्रक्चर्स हैं, अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में, ऊपर दिया हुआ अभी एंथर्स। एंड उसके बाद जो फीमेल वाला पोर्शन, जो ये वाला पोर्शन आया हुआ जिसको हमने ऊपर वाला पोर्शन को हमने स्टिग्मा बोला हुआ है, एंड जो स्टिग्मा नीचे जो है ओवरी और ओ-, ओवरी से जो अटैच हुआ, आ, लाइन है जहाँ पे स्टिग्मा कनेक्ट हो रहा है उसको हमने नाम दिया हुआ स्टाइल, ठीक है ना। अब नेक्स्ट हम आगे चलते हैं इसी में। देखिए फ्लावर्स की अलग-अलग अपनी इम्पोर्टेंस भी हैं कि homes and in gardens, find out names of, uh, उसके बाद जो है मतलब इसको हो-, मतलब घरों में, आ, ऑर्नामेंटल के लिए यूज किया जाता है, होम्स में, गार्डन्स में। एंड नेक्स्ट जो है अलग-अलग, अलग-अलग इसकी वैल्यूज भी हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं क्योंकि आगे यहाँ पर दिया हुआ find out the names of five, uh, more flower that are use in social and cultural celebration in your families, ये आगे है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। तो आगे नेक्स्ट चलते हैं, uh, pre fertilization structures and events. अब देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है कि जो जहाँ जहाँ पर हम, आ, इन, इन फ्लावर्स के अंदर क्या क्या, आ, कर सकते हैं। करने का मतलब की है कि फर्टिलाइजेशन स्ट्रक्चर्स क्या होता है कि, आ, फ्लावर्स अपने आप को किस तरह से तैयार करता है, कौन-कौन से उनके अंदर चेंजेज होते हैं, दैट इज कॉल्ड उसको pre fertilization structures and events बोला गया हुआ है।
तो यहाँ पर हम दे देखेंगे much before the actual flower is seen on a plant the decisions the that the plant is going flower has taken place, several hormonal and structural change are initiated which lead to the difference differentiation and further development of the floral primordium. Inflorescence uh, are formed uh, which bear the floral buds and then the flower, uh, flowers. पहले जो होता कि इन प-, जो प्लांट्स के अंदर जो फ्लावर फॉर्मेशन होते हैं, जो बड्स बन के आती है, बड्स जो आगे चल के फ्लावर, फ्लावर का रूप ले लेके आती है, तो इस, अ, बड से फ्लावर बनने के में काफ़ी हार्मोनल चेंज होते हैं, काफ़ी हार्मोन्स का यूज होता है, तो वहाँ पर जाके चेंज होते हैं। तो नीचे लिखा inflorescence are form which bear the floral, मतलब फ्लोरल बड से इन्फ्लोरेसेंस बनता है एंड उसके बाद जो है फ्लावर बनता है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि फर्स्ट जो है कैसे पहले कौन बना, फ्लोरल बड्स बनी, फ्लोरल बड्स से इन्फ्लोरेसेंस का डेवलपमेंट हुआ और इन्फ्लोरेसेंस से जो है फ्लावर का डेवलपमेंट हुआ, ठीक है ना। उसके बाद the flower, the, the flower, the male and female reproductive structures, और फ्लावर के ही अंदर जो होते हैं क्या होते हैं, मेल स्ट्रक्चर्स और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर फॉर्मेशन होते हैं। The androecium and gynoecium differentiate and develop. Uh, you would, uh, recollect the androecium consists of a whorl stamens re-, representing the male reproductive or organs and gynoecium represent the female reproductive organs. तो यहाँ पर दिया हुआ है जो जो फ्लावर्स, uh, फॉर्मेशन हो जाता है तो वहाँ पर मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बनते हैं। जो मेल वाला पोर्शन होता है उसको एंड्रोशियम बोला जाता है और जो फीमेल वाला पोर्शन उसको, उसको, उसको क्या बोलते हैं, गाइनोशियम बोलते हैं। या फिर फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को हम क्या बोलते हैं, गाइनोशियम बोलते हैं। किस केस में, फ्लावर्स के केस में। एंड दू-, दूसरा जो बोला हुआ हमने कि एंड्रोशियम कब बोलते हैं, जब मेल का रिप्रोडक्टिव पोर्शन होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर जो प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स हैं उसी के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर जो आ रहा है कि stamens, microsporangium and pollen grains, stamens, microsporangium and pollen grains. तो जो आपके पास डायग्राम दिखाया हो, पहले हम डायग्राम को देख लेते हैं ताकि आपको प्रॉब्लम्स ना हो इस चीज़ के लिए। तो यहाँ पर आप देखिए जो डायग्राम दिखाया गया हुआ है, यहाँ पर देखिए ये जो है हमारा फर्स्ट जो है क्या है, एंथर वाला पोर्शन है, और ये जो है हमारे पास जो है क्या है, आ, जो एंथर के साथ जो स्टाल्क जो लगा हुआ था, जो, आ, नीचे वाले पोर्शंस पर, बेस पोर्शन पे लगा हुआ था, तो उसको हमने बोला हुआ है, that means इसको हमने क्या नाम दिया हुआ था, फिलामेंट।
फिलामेंट। तो ये हमारे पास फिलामेंट हो गया। अब जहाँ पर ये, ये नीचे बेस वाले पोर्शन से अटैच रहता है, ठीक है ना। तो अब देखिए यहाँ पर जो है किस तरह से अब ये वाला जो एंथर का स्ट्रक्चर है वो आपको यहाँ पे ये शो दिखाया जा रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर क्या है, ये बाइलोब्ड स्ट्रक्चर, ये दो लोब्स हैं, ठीक है ना, इसलिए यहाँ पर एक ये सिंगल लोब और ये सिंगल, तो इसको बाइलोब्ड है। पर बाइलोब्ड होने के साथ साथ ये कैसा स्ट्रक्चर टेट्रा, मतलब चार इसमें अंदर है, वन टू थ्री फोर। अब ये डायग्राम आप नेक्स्ट वाले डायग्राम्स में देखेंगे तो आप वहाँ से इस चीज़ को, अ, क्लियर करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है, अ, अब ये देखिए यहाँ पर दिया लाइन ऑफ डेसियंस, मतलब यहाँ से ये ब्रेक डाउन होते हैं, ब्रेक डाउन होने के साथ साथ यहाँ से क्या निकल जाते हैं, पॉलन ग्रेन, पॉलन सेक्स निकल के जाते हैं। ये, ये पॉलन सेक्स है, सॉरी ये पॉलन सेक्स हैं, मतलब कि पॉलन सेक्स उसको बोलते हैं जहाँ पर पॉलन्स की थैली हो और उसमें बहुत सारे पॉलन्स भरे हुए हो, that is called, uh, pollen sac, क्योंकि सैक मीन थैली हो। तो उसके अंदर अब क्या है, यहाँ पे पॉलन, अ, पॉलन ग्रेन्स है। अब इसके अंदर का स्ट्रक्चर हम आगे, अ, जो नेक्स्ट टॉपिक लेंगे तो उसमें हम अभी पढ़ेंगे उसमें, तो वहाँ पर वो, वो सारी चीज़ें बताई गई हुई हैं कि इसके अंदर स्पोर मदर सेल्स कैसे फॉर्मेशन होगा, किस तरह से, तो हम आगे लेंगे इसको, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए डायग्राम हमने देख लिया हुआ है स्टेमिन, तो देखिए स्टेमिन उसके साथ साथ the long, the, uh, long and slender stalk called the filament, जो आपने अभी बताया हुआ था ये फिलामेंट है। तो जो लॉन्ग और सिलेंडर टाइप का स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हो रहा है, that is इसको क्या बोला हुआ हमने, filament. And the terminal generally bilobed, uh, structures called the anther. तो टर्मिनल वाले पोर्शन पे क्या हुआ हमारे पास, एंथर बना हुआ है। The proximal end of the filament is attach to the thalamus और the petals of the flower. जो लास्ट वाला पोर्शन जो दिया हुआ था सबसे नीचे वाला, तो जिससे वो अटैच होता है उसको बोला हुआ है हमने थैलेमस और the petals of the flowers, ठीक है ना। The number and the length of the stamens are variable in flowers in different, uh, different species. If you were to uh, collect a stamen each from 10 flowers each from different species. इसका मतलब है if you were to collect the stamen, uh, each from 10 flower, अगर आप स्टेमन को कलेक्ट करते हैं 10 अलग-अलग फ्लावर्स से और उनके साथ अलग-अलग वहाँ पर क्या बनाते हैं आप, उनको कलेक्ट करने के साथ-साथ उनके केयरफुल ऑब्जर्वेशन करते हैं, careful observation of each stamen, dissecting microscopes and taking, uh, taking, uh, neat diagrams, इसके साथ बना सकते हैं आप डायग्राम्स। ये आपके पास अलग से प्रोसेस है, दैट मीन्स आप अलग-अलग अपने 10 फ्लावर्स के आपने कलेक्ट किया, उनके स्टेमन्स देखे, स्टेमन देखने के बाद आपने क्या किया, उनको रख लिया और ऑब्जर्वेशन किया उनके अलग-अलग पॉलन ग्रेन्स का, ठीक है। नेक्स्ट तो हम लेते हैं यहाँ पे each uh, each, uh, typical, uh, angiosperm anther bilobed, Um, bilobed, each lobe having two section, each lobe have, have, have it two section, uh, e-, each lobe having two theca, uh, they are dithecous. जैसे आपने बताया था, मैंने आपको बताया था यहाँ पर कैसा डाइथीकस, इट मीन्स दो जो है डाइथीकस, तो इसको हमने बोला वो bilobed with each lobe having two theca, और उसके बाद दो अलग-अलग से लूप है, ये वाले लूप्स अलग-अलग जिनको बोला हुआ dithecous. Uh, often in longitudinal groups run lengthwise, uh, separating the theca. Let us understand the various types of tissue and the organization in the transverse section and anther. Uh, the bilobed ma-, uh, mature on anther is a very distant the transverse section of the anther. The anther is a four-sided tetragonal structure consisting of microsporangia located at the corners two in each lobe. तो अभी जो हमने आपसे जो बोला हुआ था, तो यहाँ पर जो मैंने आपको बताया हुआ था कि पहले तो यहाँ पर देखिए ये बाइलोब्ड स्ट्रक्चर हुआ, और बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होने के साथ साथ यहाँ पर क्या हुआ, ये अलग-अलग, तो इसको हमने बोला डाइथीकस। डाइथीकस के बाद ये काउंटिंग में कितने हो गए, फोर, तो इस वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर, तो अब ये देखिए वन टू थ्री फोर, ये फोर हो गए, तो इसको हमने बोला टेट्रागोनल। क्या बोला, टेट्रागोनल। और ये जहाँ पर स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया माने थैली, और किसकी थैली, माइक्रोस्पोरेंजिया, तो माइक्रोस्पोर इसके अंदर होते हैं, तो इसीलिए इसको बोला माइक्रोस्पोरेंजिया। तो ठीक है, तो इसमें आप समझ गए four sided tetragonal structure consisting of a four microspore located at the corner two in each lobe. अलग अलग साइड पे आपको दो लोब्स दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है ना। ठीक, नेक्स्ट जो है the microsporangia develop further and become pollen sac. Uh, they extend longitudinally all through the length of an anther and are the packed with pollen. इसके अंदर बहुत सारे pollen grains packed रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो आता है हमारे पास स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रोस्पोरेंजियम, ठीक है। अगर हम इसके लिए थोड़ा सा पढ़ें कि यहाँ पर जो माइक्रोस्पोरेंजियम का स्ट्रक्चर है, it is generally surrounded by four balls layers. थोड़ा सा इसको पढ़ने के लिए हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। ये देखिए यहाँ पर वही जो डायग्राम जो हम देख रहे थे, यहाँ पर ये वाला डायग्राम के जो ये वाला स्ट्रक्चर्स है, इस स्ट्रक्चर्स को हम यहाँ पर, यहाँ पे केयरफुली आप दे, दे, देख सकते हैं इस चीज़ को, डायग्राम्स को।
यहाँ पर देखिए ये जो पूरा जो स्टार्टिंग वाली स्टेज है वो इस तरह से लेयर फॉर्मेशन होके बन के आती है। देखिए one two three four, that means चार लोग, तो इसको बोला हुआ हमने टेट्राड। अब देखिए यहाँ पर जो है उसको हमने किस तरह से बोला हुआ है, ये देखिए फर्स्ट जो है बीच में इन, इन दोनों लोब्स को बाई लोब्स जो था ये हमारे पास जो हमारे पास बाई लोब है ये वाला, तो इसको बाई लोब बोला हुआ, तो दो इधर हो गए दो इधर। अब इनको जोड़ने के लिए जिस वॉल को यूज किया जा रहा है उसको हमने बोला कनेक्टिव, ठीक है ना। उसके बाद जो अपर लेयर है, जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, उसको हमने बोला हुआ एपिडर्मिस, उसको हमने क्या बोला हुआ एपिडर्मिस। इसके बीच में जो सबसे आ, आ, जो है आ, अंदर जो है मतलब अंदर से बाहर की ओर, तो उसको बोला एंडोथीसियम। इसके अंदर का जो है जहाँ पर स्पोर जो ग्रो करते हैं उनको हमने बोला हुआ स्पोरोजीनियस टिश्यू। और सबसे इन स्पोरोजीनियस टिश्यू को कवरिंग करने के लिए जो है उसको टैपिटम बोला हुआ है, ये न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड कराती है। अब इसी स्ट्रक्चर को हम, ये सारे स्ट्रक्चर को हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए एपिडर्मिस ये दिया हुआ है, एंडोथीशियम वाली लेयर दी हुई है, उसके बाद जो है यहाँ पर मिडिल लेयर्स दी हुई है, उसके बाद जहाँ पर माइक्रोस्पोर मदर सेल, देखिए माइक्रोस्पोर मदर सेल मतलब कि एक माइक्रोस्पोर मदर सेल है जहाँ पर माइक्रोस्पोर फॉर्मेशन हो रहे हैं। क्या हो रहे हैं? माइक्रोस्पोर फॉर्मेशन हो रहे हैं, मतलब कि उन माइक्रोस्पोर मदर माइक्रोस्पोर जो है माइक्रोस्पोर मदर सेल के थ्रू फॉर्मेशन होते हैं और उनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराने के लिए जो लेयर है, जो सेल्स है, उसको हमने नाम दिया टैपिटम, ठीक है ना। इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा और एलाबोरेट करते हैं और थोड़ा सा जानते हैं इस चीज़ के लिए। देखिए यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर जो है वो पूरी तरह से इस तरह से फॉर्मेशन होके आता है कि ये वाला स्ट्रक्चर फॉर्मेशन होके आया हुआ है। अब यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर ये सारे क्या हैं, ये देखिए पॉलन ग्रेन्स है, ये सारे क्या आपको पॉलन ग्रेन्स दिखाई पड़ रहे हैं, ये, ये सारे पॉलन ग्रेन्स दिखाई पड़ रहे हैं। और ये जो बीच में जो लेयर आई है इसको हमने बोला कनेक्टिव लेयर्स। अब कनेक्ट और इसके साथ साथ ये देखिए टू लोब्स हैं, वन टू थ्री फोर, तो अब चार लोब हो गए तो क्या इसको उसको बोला टेट्राड। और ये कैसा स्ट्रक्चर, अगर हम इसके अकॉर्डिंग पूरा पूरा ये ले लें तो इसको हमने क्या बोला बाइलोब्ड स्ट्रक्चर्स, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है, जो मैंने आपको बता दिया हुआ है, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको द इनर मोस्ट वॉल जो है, inner most wall layer is the tapetum. जो इनर मोस्ट वॉल जो आपको अभी मैंने दिखाई थी वो कौन सी थी, टैपिटम थी। और जो उन जितने भी जो हमारे पास जो सेल्स थी उनको, उनके पास जहाँ पर वो, जहाँ पे स्पोर्स फॉर्मेशन हो रहे, जहाँ माइक्रोस्पोरेंजियम था या जहाँ पे जो माइक्रोस्पोर बन रहे थे, तो हमने उसको नाम क्या दिया हुआ है, उसको हमने दिया माइक्रोस्पोरेंजियम। और जहाँ पे स्पोर, स्पोर फॉर्मेशन हो रहे थे उनको हमने नाम दिया स्पोरोजीनियस टिश्यू। अब देखिए माइक्रोस्पोर जेनेसिस, इसका सीधा सीधा मतलब है जहाँ पर माइक्रोस्पोर फॉर्मेशन हो रहे हैं दैट इज कॉल्ड, उसको बोला हुआ है माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो मैं अभी आपको बताया था कि each one is potential for, each one is a potential for, uh, potential, um, potential pollen और, uh, microspore mother cell. The process formation microspore from a pollen, uh, mother cells through meiosis is called microsporogenesis. That means microsporogenesis मतलब माइक्रोस्पोर का फॉर्मेशन हो रहा है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस हो रही है। कहाँ पे हो रही है? पीएमसी में, मतलब कि पॉलन मदर सेल्स में या फिर माइक्रोस्पोर मदर सेल्स। नाम दोनों के एक ही हैं, आप उसको समझ के चलिए, पॉलन मदर सेल्स या microspore mother cell, pollen microspore mother cells में या फिर माइक्रोस्पोर मदर सेल एमएमसी या पीएमसी, ये दोनों नाम दिए होंगे आपको, कंफ्यूज मत होइएगा। तो वहाँ से क्या होगा कि पॉलन मदर सेल्स के अंदर से पॉलन ग्रो होंगे, ठीक है ना। और कौन सी प्रोसेस होगी? मियोसिस। मतलब मियोसिस में क्या होता है, एक सेल से चार सेल्स फॉर्मेशन बन के आती हैं, तो दैट मीन्स वो कैसे सेल्स होंगे, एन सेल्स होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए जो नीचे दिया हुआ है microspore tetrad as the anthers mature and dehydrate, dehydrate the microspore dissociate from each other, develop into pollen grains. Inside the uh, microspore in several thousands of microspores on pollen grains are formed that are released with the dehiscence of anther, uh, anthers. ठीक है, नेक्स्ट जो आता है पॉलन ग्रेन्स, ठीक है ना। तो यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से ये फॉर्मेशन होता है। अगर आपको चीज़ कोई चीज़ क्लियर नहीं हुई हो तो आप मेरे पास एक कमेंट जरूर करिए, ताकि मैं उसके ऊपर से एक, आ, आपको क्लियर करने के लिए एक अलग से वीडियो बना दूंगा। नेक्स्ट जो हमारे पास आता है पॉलन ग्रेन्स। अब देखिए the pollen grains represent male gametophyte, ठीक है ना। ये तो आप क्लियर हो गया कि पॉलन ग्रेन जो है वो रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, मेल गैमेटोफाइट को। पॉलन ग्रेन जो रिप्रेजेंट कर रहा है मेल गैमेटोफाइट कर रहा है। उसके साथ साथ देखिए यहाँ पर जो एंथर्स दिया हुआ वो किसका दिया, हिबिस्कस। हिबिस्कस का क्या होता है, हिबिस्कस रोजा साइंस है, मतलब गुलेड़ का जो प्लांट्स होता है उसका जो फ्लावर जो होता है उसको हमने बोला हुआ है। दैट मीन्स अगर जो, और उसके साथ साथ क्या है कि अगर जो पॉलन ग्रेन्स अगर पूरी पूरी तरह से मैच्योर हो जाते हैं तो आप उसको अगर झाड़ देंगे कहीं पर भी तो येलो, येलो कलर के बिखर जाएगा। तो येलो कलर का जो पाउडर आएगा उसको हमने दिया हुआ, तो यही लिखा yellowish powder of in grains on your finger, आपकी उंगलियों में जो है वो येलो कलर के पाउडर फॉर्मेशन होके आ जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह से देखिए यहाँ पर जो आपके पास ये स्ट्रक्चर फॉर्मेशन दिए हुए हैं, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा इस इन डायग्राम्स का, उसके बाद फिर हम आगे का करते हैं इसकी। देखिए ये जो है आपके यहाँ पर ये पूरी तरह से यहाँ पर देखिए ये जो आपका है ये स्टार्टिंग वाली स्टेज है, जो यहाँ पर जो पॉलिन्स के अंदर भी जो गैमीट्स फॉर्मेशन होता है तो उस तरह का। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे ये पॉलिन्स है, यहाँ पे देखिए ये वैक्यूल्स है, फिर इसका पॉलन का न्यूक्लियस है, फिर देखिए यहाँ पर चेंज हो रहे हैं, ये एसिमेट्रिक स्पिंडल्स फॉर्मेशन हुए। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये जो है डायग्राम्स में यहाँ पर क्या हुआ, वेजिटेटिव और जनरेटिव दो में डिवाइड हो गया, ठीक है ना, वेजिटेटिव और जनरेटिव में। ये देखिए दो मतलब क्या हुआ, दो न्यूक्लियस में। अभी आगे चले कुछ में, कुछ जो एंजियोस्पर्म के पॉलन ग्रेन्स हैं उनमें दो न्यूक्लियस की जगह तीन न्यूक्लियस भी होते हैं, वो हम आपको बताएँगे। तो यहाँ पर कुछ में दो, कुछ में तीन रहते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि ये पॉलन ग्रेन्स डेवलपमेंट होता, होता जा रहा है और यहाँ पर बढ़ते चले वैक्यूल्स, फिर न्यूक्लियस, फिर एसिमेट्रिक डिवीजन्स हुआ यहाँ पर, स्पिंडल्स, फिर वेजिटेटिव न्यूक्लियस और फिर जनरेटिव न्यूक्लियस, यही जाके फ्यूज करेगा और आगे चल के जाइगोट फॉर्मेशन करेगा। आगे हम बढ़ते हैं इसी में, ठीक है। देखिए पॉलन ग्रेन्स जनरली स्पेरिकल में, पॉलन ग्रेन्स जो होते कैसे generally spherical, spherical measure about 25 to 50 micrometers in diameter. कितना होता है, 25 टू 50, जो होता है micrometer in diameter. In a prominent, in a prominent, in a prominent two layers wall, two layers wall है जो आपको दिखाई पड़ रही, two layer, one layer and, मतलब आउटर लेयर और इनर लेयर। तो आउटर लेयर को हमने क्या नाम दिया हुआ, एक्जाइन, और अंदर वाली लेयर को हमने नाम दिया हुआ इंटाइन। हाँ, और ये जो है exine is made up of sporopollenin. थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहूँगा। Sporopollenin which is one of the most resistant organic material known. That means ये इतना ज़्यादा हार्डनेस होता है कि आप इस पॉलन ग्रेन्स को कहीं पर भी डाल दीजिए, हजारों लाखों सालों तक इसका कुछ नहीं बिगड़ने वाला है, क्योंकि इसके ऊपर जो है ये टेम्परेचर और स्ट्रॉन्ग एसिड एंड अल्कलाई से रेजिस्टेंट होता है। That means इनके इन इसके ऊपर, इसकी आउटर कवरिंग के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा जब तक ये खुद नहीं चाहेगा। तो खुद का कब चाहेगा? खुद का मतलब जब इसके लिए फेवरेबल टेम्परेचर होगा, फेवरेबल टाइम होगा, फ-, फ-, तभी जाकर ये, या फिर ये जाकर स्टिग्मा पर जाएगा तो वैसे ही जर्मिनेट होना शुरू हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, कौन सा है, कई बार पूछा गया हुआ है, तो इसके ऊपर जो केमिकल है वो कौन सा है, स्पोरोपोलिन, ठीक है। No enzyme that degrade sporopollenin is so far known, कोई भी एंजाइम जो है इसके ऊपर काम नहीं करता। Pollen grain exine has prominent, uh, prominent aperture called germ pore. इसके अंदर एक छेद होता है जिसके थ्रू ही ये निकल के आता है, जिसको बोला हुआ germ pore, where sporo, sporopollenin is absent. जब स्पोरोपोलिन अब्सेंट हो जाता है उसके बाद ही तब ये निकल के आता है, ठीक है ना। Pollen grains are well preserved as a fossil becomes because of presence of sporopollenin, that mean इसको, uh, एज ए फॉसिल की तरह यूज कर सकते हैं और इसको काफ़ी।